हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो बड़ी खुशखबरी आ रही है बिहार से। तो क्या है, तो चार लाख नियोजित शिक्षकों की जल्द तैयार होगी सेवा शर्त। तो राज्य के प्रारंभिक से लेकर माध्यमिक, उच्च माध्यमिक सरकारी विद्यालय में कार्यरत करीब चार लाख नियोजित शिक्षकों की चीर प्रतीक्षित सेवा शर्त की मांग नए साल में पूरी होने का आसार है। वर्ष 2015 में एक बड़े आंदोलन के बाद नियोजित शिक्षकों के लिए राज्य में नया वेतनमान तो लागू हो गया, लेकिन उनकी सेवा शर्त की मांग तब से लंबित है। इसको लेकर समय समय पर विभिन्न फोरमों पर नियोजित शिक्षक अपनी मांग उठाते रहे हैं। जानकारी के मुताबिक नियोजित शिक्षकों की सेवा शर्त को लेकर सुगबुगी आरंभ हो गई है। मार्च अप्रैल माह तक इसके आकार ले लेने के आसार हैं। हालाँकि इस पर मुहर के लिए विभाग से लेकर सरकार के स्तर तक तमाम प्रक्रियाएँ पूरी करनी होगी। सेवा शर्त की सुविधा मिलते ही नियोजित शिक्षकों को प्रोन्नति का लाभ मिलेगा और हेडमास्टर तक बन पाएँगे। दूसरा बड़ा लाभ नियोजन क्षेत्र से बाहर तबादले का मिल सकता है। गौरतलब हो कि नियोजित शिक्षकों की पहली जुलाई 2015 से नया वेतन का लाभ मिला है। फिर है वेतन में भी वृद्धि का असर। सेवा शर्त के साथ ही नियोजित शिक्षकों को वेतन वृद्धि का भी लाभ मिल सकता है। पाँच सितंबर को ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसके संकेत दिए थे। उन्होंने कहा था कि समय आने पर पैसा भी बढ़ाएँगे। हालाँकि कितना बढ़ेगा यह तय नहीं है, पर माना जा रहा है कि बीस प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है। सेवा शर्त एक ड्राफ्ट भी बन, बना है। तो सेवा शर्त का एक ड्राफ्ट भी बना, लेकिन वर्ष 2017 में नियोजित शिक्षकों का स्थायी शिक्षकों के समान वेतन देने से संबंधित एक बात पर सुनवाई में पटना उच्च न्यायालय के आदेश के प्रभाव से नियोजित शिक्षकों की नियमावली कायम नहीं रह सकी। 2015 से लटकी है इनकी सेवा शर्त समान वेतन की मांग लंबे समय से उठा रहे हैं शिक्षक। तो सबसे बड़ी खबर यह है कि सुगबुगाहट तेज हो गई है और इससे नियोजित शिक्षकों को जो बड़े समय से जो आंदोलन कर रहे थे उससे काफ़ी लाभ होगा, क्योंकि अब तक देखा जा रहा था नियोजित शिक्षकों को है जो कि स्कूलों में खासकर सरकारी शिक्षकों के अलावे है जो कि इनको बहुत हीन दृष्टि से देखा जाता था और इनको ये समझा जाता था कि महत्वपूर्ण कार्य है जो खासकर वित्तीय कार्य है जो कि बिल्कुल ना दिया जाए, ये नियोजित शिक्षक हैं और इनको हे की दृष्टि से देखा जाता था। लेकिन अब ऐसी स्थिति बदलने वाली है क्योंकि सरकारी वैकेंसी है जो कि बिहार में लगभग बंद हो गई है और ना ही निकलेगी, तो निश्चित रूप से नियोजित शिक्षकों को ही सुविधा देने की तैयारी बिहार सरकार कर रहे है और इनकी लंबे समय से मांग है और इनकी मांग भले ही स्थायी शिक्षक की ना हो सके, लेकिन इनकी सरकार को माननी पड़ेगी क्योंकि इनकी संख्या बल ज़्यादा है और क्योंकि सरकार को भी अब इसी में फ़ायदा है कि इनकी है जो कि सेवा शर्त जल्द लागू हो, इनके प्रमोशन के स्तर और इंक्रीमेंट है जो कि और डीए इनको एक फिक्स क्राइटेरिया में ना बांटे और इनकी जो सेवा शर्त होगी उसी के मुताबिक है जो कि इनको सारा चीज़ प्रमोशन मिलेगा और ये हेडमास्टर तक भी बन सकते हैं। और धीरे क्योंकि सरकारी शिक्षक जहाँ तक बात है लगभग पैंसठ से सत्तर हज़ार है जो कि बिहार में है और और जो जल्द ही है जो कि आपको दस से पंद्रह बरस के अंदर है जो कि सारे ख़त्म हो जाएगा। अब जो चार लाख जो नियोजित शिक्षक हैं, यही शिक्षक क्योंकि नियोजित शिक्षक ही भर्ती होगी तो इसीलिए इनकी सेवा शर्त को बिहार सरकार बना रही है, क्योंकि अब बिहार सरकार सरकारी सेवाओं की भर्ती शिक्षकों में नहीं करेगी। तो इसीलिए इनको सुविधा दी जा रही है कि लोग इससे आकर्षित हों और इसकी परीक्षा में भी जो इनकी उसमें है जो कि भाग लें। और तो ये बड़ी खबर है, खासकर जो नियोजित शिक्षक उनके लिए मांग कर रहे थे। बहुत सारे शिक्षकों का कहना है कि ये सिर्फ चुनावी पुलाव है, लेकिन शिक्षकों को खुश करने के लिए है जो कि कम से कम सेवा शर्त भी मिल जाएगा तो ये बड़ी उपलब्धि होगी। और निश्चित रूप से नीतीश सरकार भी चाहती है कि सेवा शर्त मिले, जिससे कि इलेक्शन में इसका नेगेटिव एटीट्यूड ना हो। जिस तरह से झारखंड में है जो कि J P S C, J S S C और अन्य वैकेंसियाँ जो कि सरकारी नौकरियाँ से लेकर प्राइवेट नौकरियाँ को जिस तरह जिस तरह सरकार, तो निश्चित रूप से नीतीश भी इस पर है जो कि आश्वस्त होंगे। और जहाँ तक बात है कि एक ही यहाँ जो गड़बड़ी हुई है वो B S S C C inter level का प्री का रिजल्ट है। ये अगर रिजल्ट नहीं आता है प्रारंभिक महीनों में तो निश्चित रूप से ये सरकार के लिए बहुत बड़ा सरदर्द बने, क्योंकि वैकेंसियाँ तो आई हैं लेकिन इनकी संख्याएँ काफ़ी कम हैं। दरोगा की मात्र चौबीस सौ छियालीस है और सिपाही की ग्यारह सौ हज़ार आठ सौ, लेकिन जो बहुप्रतीक्षित जो बड़ी संख्या में है तेरह हज़ार एक सौ साठ पद इंटर लेवल, तो उस ये भी सरकार के लिए खतरे की घंटी हो सकती है। इसीलिए सरकार को भी चाहिए कि इस पर विशेष ध्यान, क्योंकि ये सब लापरवाही है जो कि जनता के बीच जाती है और युवाओं के बीच, तो निश्चित रूप से इसका निगेटिव उम्मीद है कि फरवरी से मार्च तक है जो कि हर हाल में जो कि इसका रिजल्ट निकाल कर मेंस भी ले लिया, जिससे कि एक उम्मीद बनेगी कि उतनी वैकेंसी की लोग युवा है जो कि रोजगार पा सकेंगे। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।